Next question. Question says if speed V, area and force F are chosen as fundamental units, then the dimension of Young modulus will be, और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। और सवाल आसान है, थोड़ा सा कैलकुलेशन हल्की सी करनी पड़ेगी यहाँ पे। सो, हमें बताना है कि y जो है Young's modulus, वो अपनी वेलोसिटी, लेट से x, velocity के ऊपर पावर x है और आपका area A और y कह लेते हैं इसको, और force z, uh, इनके एक्स वाई जेड, इसकी वैल्यू हमें बतानी है कितना होगा, कितनी पावर, uh, इसके, y proportional होगा। Now Young's modulus अपने को पता है, इट्स, uh, उसके जो डायमेंशंस हम लिखते हैं उसको हम लिख सकते हैं force पॉइंट area से, उसको हम डायमेंशन लिख देंगे M L minus, M L minus one T minus two, ये आपकी, Young's modulus की डायमेंशंस हो जाएंगी। सो लेफ्ट हैंड साइड और right side, right hand side की अगर हम डायमेंशन लिखें so this will be M one L minus one T minus two will be equal to V यानी कि आपका L T minus one to the power X, area यानी कि L two to the power Y और force यानी कि M L T minus two to the power Z, ये आपकी वैल्यूज़ हो जाएंगी। So now dimensionally left hand side और राइट हैंड साइड क्योंकि बराबर है, सो इसको अगर हम इक्वेट करें सो ये बन जाएगा आपका M one L minus one T minus two will be equal to M to the power, ये आ गया जेड, एल की पावर यहाँ पे आई एक्स, यहाँ पे आई प्लस टू वाई और यहाँ पे आई plus Z, multiplied by T, T की पावर आई यहाँ पे माइनस एक्स और यहाँ पे minus two Z. Now based on this हम ये कह सकते हैं ये और ये बराबर होंगे, which implies Z की वैल्यू आ गई अपनी वन, और ये और ये क्योंकि बराबर होंगे तो पहले इसको इक्वेट कर लेते हैं। So minus x minus two Z is equal to minus two, Z की वैल्यू अगर आपने यहाँ पे रखी वन, सो ये आपका which implies x की वैल्यू आ गई आपकी ज़ीरो, राइट। अब इसको यहाँ पे वैल्यू रख देंगे, which means minus one is equal to x plus two y plus z. X अपना ज़ीरो आ चुका है, जेड अपना वन आ चुका है, so minus one will be equal to zero plus two y plus one, इसको डलाएंगे minus two which implies y की वैल्यू आ गई माइनस वन। सो उसके बेसिस पे फाइनल फॉर्मूला हम ये कह सकते हैं कि अपना y जो है that will be equal to v to the power zero, a to the power आया माइनस वन और f to the power one. So ये अपनी Young's modulus की ने उसमें डायमेंशंस हो जाएंगी। सो बेस्ड ऑन this हम कह सकते हैं option A would be the right answer.